हेलो एवरीवन, हाय, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो अभी यहाँ पे देखिए, ये करीब दस बजे के आसपास की क्लिप है और अभी यहाँ पे मैं चूल्हा जलाई थी क्योंकि मुझे जो जीरा है ना, जीरा उसी को भूनना था और उसका जो पाउडर है वो करना था, तो मैं भून ली थी उसको यहाँ पे। और उसके बाद ना थोड़ा सा जो चना होता है ना, चना हम लोग चना बोलते हैं, जो गुगुनी बोलते हैं ना, वही वाला था। तो हम लोग कुछ भी हो चना बोलते हैं, तो आप लोग समझ जाइए, गोल गोल रहता है वही वाला है। तो उसी को भी मैं लेके आई थी भूनने के लिए, क्योंकि देखिए शाम को टीवी देखने के लिए सब लोग आते हैं तो सब लोग उसी तरह बैठे हुए होते हैं, तो इसीलिए मैं सोची कि सब लोग थोड़ा बहुत ये जो है वो खाएंगे करके, इसीलिए मैं यहाँ पे अभी भून रही हूँ और रख दूँगी उसी तरह। और जीरा जो है उसी को मैं भून के उसको पीसना था, लेकिन मैं नहीं पीस पाई थी। मम्मी बोल रही थी मसाला पहले ख़त्म करके फिर बाद में इसको यूज़ करना है बोल के, और मेरा ध्यान भी नहीं गया था कि इसको भूनने के बाद मैं उसी तरह ढक के रख दी थी। और मुझे ये पीसना भी है, कल पीस दूँगी मैं। तो यहाँ पे देखिए जीरा पहले मैं इसी तरह भून लेती हूँ और फिर उसके बाद चना है, तो चना को भी मुझे भूनना है बहुत अच्छे से। और चना जो है ना वो दीदी के यहाँ से आया हुआ था, काफ़ी सारा आया हुआ था। सब्जी भी बना के इसका खाते हैं, जैसे कि कुकर में इसको उबाल के फिर उसी तरह तड़का लगाओ ना लहसुन के साथ, और इसी तरह खाओ तो बहुत अच्छा लगता है। तो इसी तरह भी खाते हैं। भून के खाने में पापा बहुत पसंद करते हैं भून के खाने के लिए। और काफ़ी दिन से पापा बोल भी रहे थे कि इसको ना मतलब उबाल के पूरा तड़का लगा के उसी तरह सब्जी बनाने के लिए बार बार मम्मी को बोल रहे थे पापा, तो मम्मी फिर बनाएंगी ये वाली सब्जी बोल रही थी। तो यहाँ पे देखिए मैंने चना जो है वो डाल दिया है। थोड़ी देर बाद इसको भूनने के बाद मैं इसको निकाल दूँगी जल्दी से। और उसके बाद ना अभी फ़िलहाल यहाँ पे देखिए ये जो चना है ना इसको भूनने के लिए थोड़ा सा ये अच्छे से छाँटे नहीं है हम लोग, और जिस दिन छाँटेंगे अगर दाल भी करना रहेगा हम लोग को तो मम्मी दाल कर लेंगे। इसकी दाल भी होता है जो कि हम लोग पहले बचपन बचपन जब हम लोग हॉस्टल पे थे ना तो तभी इसका और एक चना जो आता है जो त्रिभुज आकार का होता है उसी तरह चना हम लोग खाते थे। तो यहाँ पे देखिए चना जो है मैं भून रही थी और यहाँ पे जीरा जो है मैंने निकाल के रख दिया है। स्मेल आने लगता है ना जीरा तो समझ जाइए कि हाँ अच्छे से भून गया है करके, क्योंकि इसी का ही पाउडर हम लोग बना के सब्जी में ज़्यादातर यूज़ करते हैं मम्मी के लिए ही। और उसके बाद यहाँ पे देखिए मैं इसको ठंडा होने के लिए रखती हूँ प्लेट पे। और चना जो है मैंने भून लिया है। मम्मी बोल रही थी कि ज़्यादा पूरा लाल करके भून ली हो और चबाया नहीं जाएगा, ये पूरा बहुत कड़क हो जाएगा, ऐसे बोल रहे थे मम्मी, लेकिन अच्छा लग रहा था।
और थोड़ा सा सही बात है, हार्ड भी हो गया था। यहाँ पे पानी था तो उसी पे मैं डाल दी थी, लेकिन कोई बात नहीं, ये सूख जाएगा, अभी ठंडा होने के लिए छोड़ देती हूँ दोनों को। और उसके बाद यहाँ पे देखिए, मैं आप सभी से बता रही थी कि पिछले वाले ब्लॉग पे भाभी का जो है आंगनबाड़ी पे जो मिलता है सत्तू और गुड़ का जो लड्डू वगैरह होता है ना, मिलता है तो वो नहीं देंगे बोल रहे थे बोल के। तो मम्मी ना पता नहीं देंगे कि नहीं बोल के और एक आंटी के हाथ पे बैग भिजवा दिए थे, अगर देंगे तो ले आना और नहीं देंगे तो कोई बात नहीं, ऐसे फिर बोल के भिजवा दिए थे, क्योंकि मम्मी का भी काम था, मैं भी बिज़ी थी तो इसीलिए। और यहाँ पे देखिए कितना सारा पूरा मतलब वो सत्तू जो है वो भी लेके आए हैं और गुड़ का लड्डू होता है वही। और यहाँ पे कहाँ से आया था, कौन सा नंबर है और हम लोग का डिस्ट्रिक्ट का और सब यहाँ पे पूरा लिखा हुआ था। और यहाँ पे वेज है या नॉन वेज वही भी मैं मम्मी को बता रही थी, यहाँ पे सारा पूरा दिखा रही थी। झरनी या ऐसे कुछ बोल रही थी मम्मी की वहीं से आता है हम लोग का करके, तो वही मैं यहाँ पे बता रही थी मम्मी को। तो यहाँ पे देखिए ये ले आए हैं। मैं सोच रही थी कि नहीं देंगे बोल के, मम्मी भी नहीं देंगे बोल रहे थे, तो फिर फाइनली यहाँ पे दे दिए थे। और भाभी भी आने वाले हैं कुछ दिन में। और वैसे भी हम लोग ना उतना भी ये नहीं सोचते हैं कि हम लोग को मिलना चाहिए ही मिलना ज़रूरी है, ऐसे हम लोग नहीं सोचते हैं। क्योंकि देखिए भाभी तो ज़्यादातर चेन्नई में रहते हैं भैया के साथ, भैया का जॉब वहाँ पे है तो वहीं पे रहते हैं, तो इसीलिए ना उनको तो अभी वो चले जाएंगे कुछ महीने बाद बाबू को लेके, तो उसके बाद तो हम लोग को मिलेगा नहीं ना, है ना। तो इसीलिए हम लोग मतलब वो भी नहीं करते कि हाँ हम लोग को मिले या नहीं मिलेगा तो वो हो जाएगा, ऐसे कुछ भी हम लोग नहीं सोचते हैं। और यहाँ पे देखिए सेम था जो रखा हुआ था मम्मी कल आ, कल या परसों वाले ब्लॉग पे मम्मी इसको मार मार के इसका बीज निकाली हैं, वही वाला मैं यहाँ पे भून रही हूँ। और आप सभी को आ, ये बताना चाहती हूँ कि सेम का भी दाल बनता है और वो दाल बहुत बहुत ही testy होता है, बहुत लोग पसंद करते हैं और बहुत कम ही मिलता है ये वाला जो सेम की बीज का जो दाल होता है ना, पूरा जैसे ही मतलब दाल बनाएंगे ना, भून के ही दाल बनाना होता है, तो दाल पूरा ना घुल जाता है, बहुत अच्छा लगता है वो दाल। और बहुत मतलब कम ही मिलता है ये वाला दाल, क्योंकि सेम जो है वो उतना ज़्यादा भी तो नहीं मिलता है, जिस तरह अरहर का बीज हम लोग को मिलता है उसी तरह नहीं मिलता है। तो यहाँ पे देखिए आग जला के मैं थोड़ी देर भून रही थी और मम्मी जो है यहाँ पे सब्जी छाँट रही थी। और अभी यहाँ पे ये आ गए थे अंकल जी, और हम लोग ना ये अंकल जी को हमेशा हम लोग मतलब वेट करते हैं कि कभी ये अंकल जी आएंगे, हम लोग फेरी वाला बोलते हैं, तो आएंगे तो हम लोग ना बाल रखे हुए होते हैं। देखिए बाल बना के इधर उधर बाल फेंकना सही नहीं होता है बोलते हैं, और ऐसे दे देना भी सही नहीं होता है बोलते हैं। फिर भी ना फेंकने से अच्छा हम लोग इन्हीं को दे के कुछ बर्तन वगैरह ख़रीद लें, यही सही रहता है।
तो अंकल जी जब भी आते हैं हम लोग रखे रहते हैं, इन्हीं को ही हम लोग देते हैं और किसी को भी नहीं देते हैं, क्योंकि देखिए इतना कम भी बाल दो ना तो भी अंकल जी जो हैं वो मतलब ये नहीं बोलते हैं कि नहीं नहीं दूँगा या ऐसे दूसरे जिस तरह से बोलते हैं उसी तरह नहीं बोलते, ठीक है अगली बार दे देना थोड़ा सा ज़्यादा ऐसे बोलते हैं और फिर दे देते हैं कुछ भी। ये रहा बाल देखिए इस तरह से। और बस उसके बाद हम लोग ना मम्मी जो है वो एक गमला खरीदी थी। गमला नहीं, उसको क्या बोलते हैं, थोड़ा सा बड़ा सा प्लास्टिक का था, बाबू को नहलाने के लिए ख़रीदी थी, क्योंकि पिछली बार एक ख़रीदे थे मम्मी तो वो ना मतलब अभी दाल वगैरह पिसवाना था, दाल बनाना था, तो उसी पे इधर उधर होके फिर वो थोड़ा सा स्क्रैच भी हो गया है और अच्छा भी नहीं लग रहा है। बाबू अभी थोड़ा सा बड़ा भी हो गया है, वो तो छोटा वाला था, तो इसीलिए ना मम्मी दूसरा वाला ख़रीदी हैं बाबू को नहलाने के लिए, तो इसीलिए वही ख़रीद ली थी मम्मी, बाल दे के ख़रीदे थे मम्मी। और हम दोनों लोग ना जब भी कंघी करते हैं थोड़ा बहुत बाल बचता है तो उसी तरह रख देते थे। और उसके बाद ये इवनिंग का टाइम हो रहा था सीधा। और आज का जो ब्लॉग में ना मैं कोई भी कुकिंग का रेसिपी नहीं शेयर कर पाऊँगी, कुछ खाना वगैरह आज मैं नहीं बनाई थी, मम्मी ही बनाई थी, क्योंकि किचन पे तो आप सभी को पता है लाइट नहीं है, इसीलिए मुझे सही भी नहीं लग रहा था। तो इसीलिए ना अभी यहाँ पे देखिए इवनिंग का टाइम है और पपीता जो है काफ़ी सारे पाँच पाँच या छः ऐसे पक गए थे। और मेरी जो दादी हैं वो भी बोल रहे थे कि पपीता पक गया है और तोड़ोगे तो दो तीन दे देना ऐसे करके। तो यहाँ पे और भी आंटी और <clears throat> दादी लोग थे तो उन्हीं को भी मम्मी एक एक दे दी थी। यहाँ पे देखिए उनको एक दे दी थी और मेरी दादी जो हैं उनको एक दे दी थी और हम लोग एक रखे थे और ऐसे ऐसे करके दे दी थी। उसके बाद अभी सहजन हम लोग को लेना है, सहजन भी हो गया है काफ़ी सारा। तो ये देखिए एक दे दिए थे और चार ठो बचा हुआ था तो हम लोग दो रख लेंगे और मेरी दादी जो हैं उनको दे देंगे। और पता नहीं किसी को शायद, हाँ, और एक चाहत के घर पे गया था। तो कभी भी तोड़ते हैं तो कोई भी रहता है तो उन्हीं को दे देती हैं मम्मी, क्योंकि इतना सारा एक ही साथ तो हम लोग नहीं खा सकते। तो यहाँ पे देखिए मम्मी सहजन तोड़ने के लिए ये जो बांस की लकड़ी है ना उसी पे खड़ आखड़ा बोलते हैं, जो थोड़ा सा इसको तोड़ने के लिए ही बनाए थे मम्मी। इस तरह देखिए वहाँ पे रस्सी वगैरह बांध के इसी तरह निकालने के लिए। और बच्चे सब लोग यहाँ पे खेल रहे थे तो उन्हीं को हम बोल रहे थे कि देखो बच्चे गिरेगा तो उठा लेना, ऐसे करके हम लोग उनको बोले थे। तो वो सब यहाँ पे ना थोड़ा बहुत गिर रहा है तो उठा के यहीं पे रख रहे हैं। और यहाँ पे देखिए एक एक दो दो, ये थोड़ा सा इतना बड़ा है ना, इतना बड़ा है ये सहजन कि मतलब एक भी डाल दो दाल में या किसी में भी तो बहुत हो जाएगा, उतना बड़ा है। और थोड़ा सा अच्छा भी लगता है ये खाने में, तो इसीलिए ये क्या बोलते हैं इसको, खड़ा खड़ा नहीं कुछ अलग से बोलते हैं। और सहजन की साग जो है, ये वाला साग तो उतना नहीं खाते हैं, बस इसका सहजन ही खाते हैं, अलग से होता है सहजन का साग, दूसरा वाला पेड़ होता है उसका।
तो एक ही पेड़ होता है, लेकिन इस वाले पेड़ का पत्ता जो है थोड़ा सा बड़ा है और ये जो ये सहजन है ना, सहजन खाने वाला पेड़ है, तो इसीलिए हम लोग ज़्यादातर नहीं लेते हैं। और ये जो सहजन है, ये भी आसपास के जो जितने भी हम लोग के पड़ोस हैं, उनको भी दे देती हैं मम्मी हमेशा जब भी तोड़ती हैं। तो बस आज का ब्लॉग मैं यहीं पे एंड कर रही हूँ। अगर चैनल पे कोई भी न्यू है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, शेयर, लाइक करिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जो भी वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। फिर मिलेंगे कल और एक नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank.